What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study I Q. ये देखिए कितनी शानदार बात बोली गई है यहाँ पर। ऊपर सितारों की तरफ देखो, अपने पैरों के नीचे नहीं। जो देखते हो उसका मतलब जानने की कोशिश करो और आश्चर्य करो कि यह ब्रह्मांड का अस्तित्व कैसे बना हुआ है, किस तरीके से सारी चीजें एक दूसरे से कनेक्ट हैं, और उत्सुक रहो। स्टीफन हॉकिंस जी के द्वारा ये बात बोली गई थी, उत्सुक रहो वर्ड ये बहुत ज्यादा वेटेज रखता है यहाँ पर। इस वर्ड के बारे में अगर आप लोग जानेंगे तो आप लोगों को मैं थोड़ी अपनी अपनी स्टोरी सुनाता हूँ। यहाँ पर जब मैंने फर्स्ट टाइम एजुकेशनल वीडियो देखी यूट्यूब पर तो मैं बहुत आश्चर्यचकित हुआ। मैंने कहा यार ये लिख कैसे लेते हैं, ये समझ में नहीं आ रहा था मुझे। मैंने कहा ये पेन कैसे चला पा रहे हैं यहाँ पर, ये इस तरीके से कैसे चीजें हो पा रही हैं। तो पढ़ाने का थोड़ा शौक था, तो फिर मैंने सर्च करना स्टार्ट करा यूट्यूब पर ही कि वीडियो कैसे बनाते हैं इस तरीके से। तो लगभग दो महीने तक मैंने टोटल इसके ऊपर रिसर्च किया बैठ के कि किस तरीके से वीडियो बनाते हैं, क्या क्या सॉफ्टवेयर चाहिए, ये राइटिंग पैड क्या होती है, किस तरीके से चलती है, कौन कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं, सारी चीजें टोटली जानी। कोई सिंगल पर्सन नहीं था मुझे बताने वाला कि यूट्यूब पर वीडियो कैसे बनाते हैं। टोटली मैंने यूट्यूब से ही सीखा है सब कुछ बनाना, वीडियो कैसे बनाते हैं, और यूट्यूब पर ही आज की डेट में पढ़ा रहा हूं। तो अगर आप लोगों के अंदर भी कुछ करने की क्षमता है, आप लोग कुछ करना चाहते हैं, क्षमता बहुत है, कुछ करना चाहते हैं, तो आपके अंदर उत्सुकता होनी चाहिए चीजों को जानने की, ठीक है, तो आप लोग करके ले जाएंगे। इसीलिए मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में भी बोला था कि मैं आज तक कोई वीडियो डिसलाइक नहीं की है यूट्यूब पे। वो इसीलिए नहीं की कि मैं जानता हूं सामने वाला कितनी मेहनत करके वीडियो बना पा रहा है, भले ही वो अच्छी नहीं बना पा रहा है, आप लोगों को अच्छी नहीं लगी या मुझे अच्छी नहीं लगी, तो मेरा कर्तव्य ये बनता है कि नहीं अच्छी लगी है तो आगे निकलूं, ठीक है, उसको छोड़ के मुझे नहीं देखनी है, नहीं पसंद आ रही है तो आगे निकल जाऊं। पर मैंने कभी आज तक कोई वीडियो डिसलाइक नहीं करी यूट्यूब पर, क्योंकि सामने वाला बहुत हिम्मत करके, बहुत मेहनत करके, अपना टाइम इन्वेस्ट करके, एनर्जी इन्वेस्ट करके तब जाकर कोई वीडियो बना पाता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आप लोगों से कल ये बात बोली थी। अगर आप लोग भी के अंदर कुछ उत्सुकता है, आप लोग कुछ करना चाहते हैं, तो आप लोगों को कोई रोकने वाला नहीं है। आप लोगों को अगर कुछ भी नहीं पता है, मुझे कुछ भी नहीं पता था यूट्यूब के बारे में, और आज की डेट में आप लोगों के सामने वीडियो बना रहा हूं, तो अगर आप लोग भी कुछ करना चाहते हैं तो आप लोगों के रास्ते निकल के आ जाएंगे। बस आपके अंदर ये उत्सुकता होनी चाहिए चीजों को करने की। फिर देखिए जिंदगी जीने में कितना मजा आता है। ओके, आज सोलह मार्च है, देख लेते हैं कौन कौन से the Hindu के आर्टिकल हम लोग को डिस्कस करने हैं। आज आप लोग का मैप प्रैक्टिस क्वेश्चन है यहाँ पर जाम्बिया, इसको जाकर मैप में निहारिएगा। ओके, आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, वीर तालियान के नाम से मेरी फेसबुक पर प्रोफाइल है, यहाँ पर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा जो लेक्चर की पी डी एफ होती है ये भी यहाँ पर मिल जाती है आप लोगों को। इसके अलावा जो जो दूसरे क्वेश्चन वगैरह होते हैं मुझे अच्छे लगते हैं आप लोगों के लिए, वो भी पोस्ट कर देता हूँ। और इसके अलावा इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन तो आप लोग चीजों को शेयर भी कर दिया कीजिए। स्टडी आईक्यू के पेनड्राइव और टैबलेट के कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल है। अगर इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, ssc, upsc या फिर ऑप्शनल की, तो आप लोग इनको खरीद सकते हैं। इससे रिलेटेड आपके माइंड में कोई भी डाउट है तो आप लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर और यह वेबसाइट आप लोग इसको भी विजिट कर सकते हैं। आइए आज के आर्टिकल देखते हैं, काफी शानदार आर्टिकल है। फर्स्ट आर्टिकल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, आरबीआई के बारे में जिक्र किया गया और फ्रॉड के बारे में जिक्र किया गया है। अभी यहाँ पर आरबीआई के गवर्नर का एक बयान भी आया है काफी दिनों बाद फ्रॉड के, तो उसी के बारे में जिक्र किया गया है। अच्छे से डिस्कस करेंगे आर्टिकल को। यहाँ पर आर्टिकल में सारी बातें वैसे पुरानी है, कुछ नया नहीं है। इंडिया और पाकिस्तान का जो आप लोग देखते हैं सीज फायर जो एग्रीमेंट हुआ था दो हज़ार तीन में, बार बार उसका वायलेशन किया जाता है।
पाकिस्तान इंडिया के ऊपर लगाता है आरोप, इंडिया पाकिस्तान के ऊपर लगाता है, पर लेकिन ये प्रत्यारोप आरोप ऐसे ही चलता रहता है, इसका कोई सॉल्यूशन निकल के नहीं आता है। तो उसी के बारे में बातें जिक्र करी है। देखिए स्टार्टिंग में आप लोगों को देखने को मिलेगा हम लोग क्या करके चलते थे। स्टार्टिंग में हम लोग कभी भी सीज फायर का जो यहाँ पर सीज फायर का वायलेशन होता था पाकिस्तान के साथ में, तो हम लोग नॉर्मल रहा करते थे, कोई ज्यादा रिएक्शन नहीं दिया करते थे और सोचा करते थे कि बातें करें उनसे जाकर और उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करें। फिर हमारी अप्रोच थोड़ी चेंज हो गई। हम लोग आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिलता है जितना एग्रेसिव हो रहे हैं हम उससे डबल एग्रेसिव होकर दिखाते हैं उनको। अगर वो फायर कर रहे हैं तो हम उनसे डबल फायरिंग करते हैं, तो वो वाला रोल प्ले करके दिखाया। तो इस तरीके से अलग अलग टैक्टिक्स हम लोगों ने यूज की, उधर से भी कई सारी टैक्टिक्स यूज की जा रही है, पर लेकिन सॉल्यूशन कुछ नहीं निकल के आ रहा है। फिर से घूम फिरा के वही चीजें चल रही हैं और उसी पैटर्न पे चलती हुई नजर आ रही हैं। तो कहने का मतलब यह है कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, एक धुंधले रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं। तो चीजों को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी चाहिए कि किस तरीके का रवैया है, क्या चीजें हैं, और उसके बाद में कुछ सोल्यूशन निकालने की कोशिश करनी चाहिए। बात की जा रही है अभी उत्तर प्रदेश में, और आप लोगों को कई सारे एरिया में यहाँ पर बाईपोल इलेक्शन होते दिखे और बीजेपी की हार हुई वहां पर, तो उसी के बारे में जिक्र किया जा रहा है। पॉलिटिकली मोटिवेटेड आर्टिकल है, नहीं डिस्कस करेंगे। आप लोगों को पता है यूएसए में क्या किया गया। अभी यूएसए के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे रेक्स टिलरसन, उनको फायर कर दिया गया डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। आखिर होता क्या था दोनों के बीच में। देखिए नॉर्मली दोनों की राय नहीं मिला करती थी, चाहे नॉर्थ कोरिया वाले इशू पर ले लीजिए, चाहे ईरान वाले इशू पर ले लीजिए, कोई भी बात हुआ करती थी तो अलग अलग कमेंट निकल कर आया करते थे और ये काफी दिनों से चल रहा था। तो आखिर में हुआ क्या, वो जो होना था वही हुआ, प्रेसिडेंट ने उनको फायर कर दिया गया है। ठीक है, तो यही बातें की गई हैं। यूएसए की पॉलिटिक्स के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, नहीं डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर आप लोगों को एक्टिव यूथेनेसिया के बारे में देखने को मिलेगा। मतलब क्या अब हम पैसिव यूथेनेसिया अलाउ कर चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद में आप लोगों को देखने को मिला। लिविंग will के बारे में भी हम लोगों ने जाना। अब बात की जा रही है एक्टिव यूथेनेसिया के बारे में, क्या ये नेक्स्ट स्टेप है, आने वाले टाइम में हम एक्टिव यूथेनेसिया को अलाउ कर सकते हैं अपनी कंट्री में, तो उसी के बारे में क्वेश्चन है। आर्टिकल को डिस्कस करेंगे, तीनों व्यू यहाँ पर दे रखे हैं, तो तीनों व्यू को जानेंगे कि क्या क्या बात यहाँ पर की जा रही है। आज की डेट में हमारा रवैया चेंज हो चुका है। पहले हम रशिया को अब काफी अच्छा पार्टनर बना के रखा करते थे, पर आज के डेट में हम यूएस की तरफ को टिल्ट हो चुके हैं। तो उसी के बारे में आर्टिकल पे डिस्कस किया जा रहा है, काफी अच्छे से बातें बताई जा रही है कि देखिए एक एवरग्रीन फ्रेंड रशिया हमारा रहा है और एक ट्रस्टवर्दी फ्रेंड रहा है, तो उसी के बारे में आर्टिकल है, आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। आप लोगों को पता है मालवीय टाइप के, नीरव मोदी टाइप के कई सारे इंसान हमारी कंट्री में नए नए निकल कर आए, तो उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है फ्यूजिटिव बिल के बारे में, तो इसको भी हम लोग आर्टिकल को जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर फर्स्ट आर्टिकल से। यहाँ पर आप लोगों को जानने को मिलेगा इंडिया और रशिया के रिलेशन के बारे में बात की जा रही है मेनली। देखिए रशिया आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारा ऑल वेदर फ्रेंड रहा है, चाहे कोई भी सिचुएशन रही है। आप लोगों को देखने को मिलेगा कोल्ड वार में दो साइड हुआ करती थी, एक साइड में यूएसए हुआ करता था, एक साइड में यूएसएसआर हुआ करता था। चाहे कुछ भी सिचुएशन इन दोनों के बीच में हो, ठीक है, आप लोगों को हमेशा देखने को मिलेगा रशिया कहीं ना कहीं डायरेक्टली हम लोग किसी के साथ में नहीं थे, नॉन अलाइंग मूवमेंट बना हुआ था, नेम जिसको बोला करते हैं, नेम के हम पार्ट हुआ करते थे। नेम का मतलब ये था ना तो यूएसए के साथ में जाना है ना यूएसएसआर के साथ में जाना है, तो हम लोगों को अलग रहना है। उस टाइम पर हम लोगों को अलग रहते रहते भी रशिया हर टाइम हमारे साथ में खड़ा हुआ मिला है, चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना हुई हो। और सबसे शानदार उदाहरण आप लोगों को देखने को मिलेगा नाइनटीन सेवेंटी वन की वार के ड्यूरेशन में। उस टाइम पर रशिया हमारे साथ में आकर बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हो गया था। ये सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलेगी।
और इनडायरेक्ट वे में जो यू एस ए वगैरह था, ये यू एस ए के अलाई थे, वो हमेशा यही बोला करते थे कि हम तो रशिया के साथ ही हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं उनके माइंड में ये इमेज क्लियर थी। पर लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना रही हो, रशिया ने हमारा साथ हमेशा दिया है और पाकिस्तान के साथ में कभी भी रिलेशन अपने नहीं बढ़ाए। पर लेकिन अब सिचुएशन थोड़ी चेंज होती हुई नजर आ रही है। आज की डेट में रशिया आप लोगों को देखने को मिलेगा चाइना और पाकिस्तान वाले खेमे में जा रहा है और तीनों आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत पास है हमारे। अगर आप लोग देखें मैप में, अगर आप लोग निहारे तो तीनों हमारे बहुत पास है। देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर पाकिस्तान हो गया, यहाँ पर चाइना हो गया, यहाँ पर रशिया हो गया। एज कंपेयर टू यू एस ए की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। और यू एस ए की अगर हिस्ट्री उठा के देखेंगे तो यू एस ए का आप लोगों को देखने को मिलेगा वो कभी किसी का अच्छा दोस्त नहीं रहा है, ठीक है। वो हमेशा अपने फायदे के लिए पलड़ा चेंज करता हुआ नजर आता है। आज इस खेमे में है तो कल उस खेमे में, मतलब वो हमेशा अपने आप को देखता है। एक टाइम पर पाकिस्तान उसका सबसे अच्छा दोस्त हुआ करता था, आज की डेट में आप लोग देख सकते हैं। तो रसिया हम यू एस ए का हमेशा रवैया ऐसा रहता है कि अपना भला तो सबका भला, अपना सही है तो चीजें सही हैं और अपना बुरा है तो सब बुरा है, तो उस तरीके से रहता है। पर लेकिन रसिया कहीं ना कहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा एक बेस्ट फ्रेंड की तरीके से होता है कि यार कुछ नहीं, हम तेरे साथ है चाहे कोई भी सिचुएशन हो जाए, इस तरीके आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एक ट्रस्टवर्दी अलाई को कभी भी हम लोगों को खोना नहीं चाहिए, ये सजेशन यहाँ पे राइटर के द्वारा दिया जा रहा है। नए फ्रेंड्स आप लोग बना लो, सही बात है, पर लेकिन जो पुराना दोस्त होता है वो पुराना ही होता है, क्योंकि वो आपके सारे राज जानता है, वो आपको अच्छे से समझता है और आप भी उसको समझते हो, तो उसके साथ में मिलकर आप लोगों को अच्छे से रहना चाहिए। और देखिए एक कहावत बोली जाती है कि हमेशा आप लोगों को चार इंसान ऐसे रखने चाहिए कि कल को अगर मर जाए इंसान तो शमशान घाट तक पहुंचा दे। तो कम से कम चार दोस्तों, चार कहने का मतलब यह कुछ ऐसे दोस्त होने चाहिए जिनसे कभी आप लोग डिस्कस करो कुछ, जिनसे आप लोग कभी सजेशन मांगो तो वो आप लोगों को सही सजेशन दे, और जो आप लोगों को पता चले कि हर सिचुएशन में आप लोगों के साथ हैं, उस इंसान को आप लोग कभी भी लाइफ में नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। और नॉर्मली आप लोग नए नए फ्रेंड बनाते हैं अपनी जगह सही है, पर लेकिन जो पुराने टाइम में और वो भी बुरे वक्त में आप लोगों के साथ था, अच्छे वक्त में साथ है या नहीं है वो कोई मैटर नहीं करता है, पर बुरे वक्त में अगर इंसान आपके साथ में है तो उस इंसान को आप लोगों को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। और ऐसा ही हाँ, ऐसा ही काम किया है हमारे साथ में रशिया ने। पर लेकिन आज की डेट में हम लोग कहाँ जा रहे हैं, हम लोग क्वाड ज्वाइन कर रहे हैं और ये कहीं ना कहीं टैकल करने का काम कर रहा है चाइना को, मोर ज्यादा से ज्यादा चाइना को, पर लेकिन रशिया को भी यहाँ पर टैकल करने का काम किया जा रहा है क्वाड के द्वारा आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं हमारा रवैया चेंज हो चुका है, इसी की वजह से आप लोगों को रशिया का भी शिफ्ट नजर आएगा। पाकिस्तान के साथ में आप लोगों को रशिया नजर आएगा, पाकिस्तान के साथ में जिसमें कभी कभी ना तो हथियार सप्लाई करें, ना ही कोई कभी एक्सरसाइज की है यहाँ पर मिलिट्री की, आर्मी की। आप आप लोगों को मिलिट्री एक्सरसाइज भी देखने को मिली लास्ट टू थाउजेंड सेवनटीन में पाकिस्तान के साथ में। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से ये नया गुट बनता हुआ नजर आ रहा है। ये बहुत बड़ा रोल, क्रिटिकल रोल प्ले करेगा अगर ये गुट एक बार को पक्का दोस्त, वो नहीं कहते हैं कि लंगोटिया यार, अगर ये एक बार को बन जाते हैं तो फिर बहुत बड़ा ये हमारे लिए क्रिटिकल इशू बन सकता है, ठीक है। तो आप लोगों को कहीं ना कहीं ये सोच के चलना चाहिए कि कम से कम रशिया को कहीं नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि रशिया को रिप्लेस आप लोग किसी से नहीं कर सकते वर्ल्ड में, किसी भी कंट्री से आप लोग रशिया को रिप्लेस नहीं कर सकते, ये बोल रहे हैं राइटर। मतलब रशिया की जगह आप लोग सोच रहे हैं यू एस ए को अपना दोस्त बना ले, तो वहां पर एक इंसान ऐसे हैं वो कभी अपना आज कुछ है तो आज आज रात को सोने से पहले कुछ है, सुबह सपना देखेंगे कुछ, रात को सुबह को कुछ और बोलेंगे उठ के।
तो वहां पर उनके बारे में आप लोग कुछ नहीं बोल सकते। तो इसलिए क्या करना है हम लोग को, रशिया को कहीं नहीं जाने देना है, लोगों के ज्यादा जो जो पीपल से पीपल कॉन्टैक्ट है और ज्यादा बढ़ाने हैं। और रशिया का अभी नया एम्बेसडर इंडिया में आया है तो हमको और ज्यादा फोकस देकर चलना चाहिए और ज्यादा अच्छे लेवल पर रिलेशन बढ़ाने चाहिए, ये बात बोली जा रही है राइटर के द्वारा। तो काफी अच्छे से यहाँ पर बातों को समझाने की कोशिश की जा रही है कि पुराने दोस्तों को हमको नहीं छोड़ना चाहिए नए दोस्त बनाने के चक्कर में। नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर बिल के बारे में। फ्यूजिटिव होता है भगोड़ा, जो भाग जाता है पैसे लेके। आप लोग देख सकते हैं नीरव मोदी और दूसरा हो गया मालविया। तो इस तरीके के इंसान अगर कंट्री से भाग जाते हैं तो इनको किस तरीके से कंट्रोल करना है। एक तो ऐसे आदमी होते हैं, मान लीजिए उनके ऊपर कोई केस चल रहा है, वो इंडिया में ही है, ये फ्यूजिटिव बिल उनके ऊपर नहीं लगेगा, इसका मतलब भगोड़े के ऊपर लगेगा ओनली। एक तो इंसान वो है जिसने कुछ गलत किया हमारी कंट्री में, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं रोटोमैक पेन वाला केस था, कंट्री में है उनके ऊपर केस चलेगा आराम से, कंट्री में ही है तो उनके ऊपर ये बिल अप्लाई नहीं होगा। पर लेकिन जो पैसा लेके भाग जा रहा है, जो यहाँ पर मालवीय और नीरव मोदी टाइप के इंसान हो जा रहे हैं, उनके ऊपर ये इंप्लीमेंट होता हुआ नजर आएगा। आखिर किया क्या जाना है, नॉर्मली आप लोगों को ये दिखता है हमारी कंट्री में एक रवैया बन चुका है, अगर आप लोग देखेंगे मोटा मोटा एक एनालिसिस करके कि अगर आज की डेट में वर्ल्ड को उठा कि आज की डेट में अगर उठा के देखेंगे हिस्ट्री, तो नॉर्मली क्या करते हैं, घोटाले करते हैं। और घोटाले करने के बाद में क्या सोचते हैं कि क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा घोटाला करने के बाद में क्या होगा कि जेल में चला जाऊंगा, कुछ दिन क्या कुछ साल जेल में काट के आ जाऊंगा, कम से कम पैसा तो इतना ज्यादा कर जाऊंगा कि मेरी फैमिली अब मेरी आने वाली चार पीढ़ी भी और इंजॉय कर पाएंगी। तो कहीं ना कहीं ये बैकग्राउंड में चीजें चला करती थी। पर लेकिन कहीं ना कहीं ये जो इस तरह की थिंकिंग जनरेट हो रही थी उसको कहीं ना कहीं तोड़ेगा ये। क्यों? क्योंकि अब यहां पर क्या किया जाएगा, उसकी संपत्ति को जब्त किया जाएगा, ठीक है। तो इससे बहुत ज्यादा फायदा होगा। इससे सामने वाले के माइंड में ये रहेगा कि देखिए अगर पकड़ा गया, ठीक है, कि जेल में तो जाना ही जाना है और संपत्ति भी सारी जानी है, तो इससे सामने वाले को सपोर्ट नहीं मिल पाएगी और इस तरीके की एक्टिविटी करने से पहले चार बार सोचेगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर यह बिल निकल कर आ रहा है कि इस तरीके के आदमी की जो जो सोचने का प्रोसीजर है उसको चेंज किया जा सके। तो इस तरीके के जो बिजनेस हो जाते हैं, जो भगोड़े बिजनेसमैन बन जाते हैं, उनको किस तरीके से रोका जाए। और देखिए जब भी कोई इस तरीके की एक्टिविटी होती है तो पूरी इकोनॉमी को हिला देती है, ठीक है, क्योंकि छोटा मोटा तो है नहीं, आप लोगों को देखने को मिलेगा बारह हजार करोड़, ठीक है, तो बहुत बड़ा अमाउंट होता है ये। इस तरीके से नौ हजार करोड़ आप लोगों ने यहाँ पर देखा, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है और पूरी पूरी अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा इंपैक्ट डालता है। और खासकर बात की जा रही है banking सिस्टम की, जिसके ऊपर किसी किसी कंट्री की नींव टिकी होती है, उसकी पूरी दुनियादारी हिला के रख देता है। तो इसलिए यहाँ पर इस बिल को लेकर आया जा रहा है। ये बिल यहाँ पर क्या क्या काम करने वाला है, कुछ प्रोविजन आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे इस बिल के। तो सबसे पहला पॉइंट क्या बोला गया है, स्पेशल कोर्ट यहाँ पर सेटअप की जाएगी, जिसके तहत यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा prevention of money laundering act के तहत यहाँ पर डिक्लेयर किया जाएगा कि कौन यहाँ पर फ्यूजिटिव है, मतलब कौन भगोड़ा बन गया है, इकोनॉमिक ऑफेंडर कौन है, उसको यहाँ पर देखा जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर नेक्स्ट जो स्टेप नजर आएगा कि जो ऑफेंडर यहाँ पर हो गया है, जो भगोड़ा यहाँ पर बन गया, उसकी संपत्ति को जब्त कर लिया जाए। और कहीं ना कहीं bank को आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा हेल्प मिलती हुई इससे नजर आएगी, ताकि यहाँ पर आप लोगों को एक वो नहीं आता कि किस तरीके से रिकवरी करनी है, तो रिकवरी का एक साधन यहाँ पर मिलता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में स्टेबिलिटी यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगी। तो रूल ऑफ लॉ यहाँ पर इंप्लीमेंट करता हुआ नजर आएगा। और जो फ्यूजिटिव अगर कोई बनना भी चाहता है, कोई भगोड़ा बनना भी चाहता है, हमारी कंट्री का पैसा लूटकर भागना भी चाहता है, तो भागने से पहले सौ बार सोचेगा कि किस तरीके से भागना है, या भागना है या नहीं भागना है, और क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं।
तो एक बार आप लोगों को देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं डिटरेंस क्रिएट करने का काम करेगा सामने वाले के लिए। जिस तरीके से वो कहते हैं ना कि मेरे पास में बंदूक है, तेरे पास में बंदूक है, तो गोली मत मारना वरना तुझे भी लगेगी, ठीक है। तो इसीलिए आप लोगों को देखने को मिलता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच के रिलेशन, उनके पास न्यूक्लियर वेपन है, हमारे पास में भी न्यूक्लियर वेपन है, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे के एक डिटरेंस क्रिएट रहता है कि हाँ हम कुछ नहीं करेंगे वरना सामने वाले के पास में भी कुछ है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर एक डिटरेंस क्रिएट करने का काम करने वाला है ये बिल, जिससे कि इस तरीके की एक्टिविटी फ्यूचर में ना देखने को मिले। नेक्स्ट आर्टिकल भी यहाँ इसी से मिलता जुलता है, इस आर्टिकल को भी देखते हैं। आरबीआई का एक नया डिसीजन निकल कर आया जिसमें उसने L O U letter of undertaking and L O C, ठीक है, तो लेटर ऑफ कंफर्ट, ये दोनों यहाँ पर बैन कर दिए गए हैं। ये क्या हुआ करते थे, ये क्या किया करते थे, क्रेडिट प्रोवाइड कराया करते थे फॉरेन में ट्रांजेक्शन करने के लिए, ठीक है ना। तो इसलिए आप लोगों को देखने को मिलेगा इसी के बेस पर जो नीरव मोदी है वो इतना पैसा लेकर भागे, तो आरबीआई ने इसको बैन कर दिया गया है। राइटर इसी के ऊपर बोल रहे हैं कि अगर इस तरीके का एक लेजिटिमेट जो फाइनेंस जो फाइनेंसिंग इंस्ट्रूमेंट था उसको बैन करना कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि मालवीय ये नीरव मोदी टाइप का आदमी बन जाने की वजह से दूसरों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर फेस करनी पड़ेगी इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन में। ये एक वैलिड और लेजिटिमेट तरीका था पैसों को यहाँ पर सेंड करने का, पर लेकिन जब से यहाँ पर बारह हजार करोड़ से भी ज्यादा ऊपर का हो चुका है यहाँ पर ये, जब से पी एन बी में ये फ्रॉड निकल कर आया है तब से आरबीआई भी काफी सख्त हो गया है, तो उसके ऊपर ये स्टेप लिया गया। पर लेकिन राइटर इस स्टेप को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि ये सही बात नहीं है, क्योंकि जो लेजिटिमेट बिजनेस करने वाले हैं, जो असलियत में जो सही तरीके से बिजनेस कर रहे हैं, उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करने वाले हैं वो फ्यूचर में इसकी वजह से, क्योंकि अगर उनको इंपोर्ट करने के लिए क्रेडिट नहीं मिल पाएगा तो किस तरीके से वो इंपोर्ट करेंगे और किस तरीके से वो अपना बिजनेस को आगे चला पाएंगे। तो जितने भी बिजनेसमैन है, इंडस्ट्री है, वो अनहैप्पी है इसकी वजह से, ये बात बोली जा रही है राइटर के द्वारा यहाँ पर, ठीक है। देखिए एक तो बात होती है, वो बोला जाता है ना कि कि एक मछली एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, तो कहीं ना कहीं यही यहाँ पर देखने को मिलेगा। ओनली एक पर्सन की वजह से और भी बहुत सारे बिजनेसमैन है जो इसका जो इसका यूज किया करते थे, इसकी हेल्प से अपने बिजनेस को बढ़ा रहे थे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बढ़ रहा था उसकी वजह से, तो उसके ऊपर काफी इंपैक्ट पड़ने वाला है। क्योंकि जो इंसान यहाँ पर आज की डेट में अगर इंपोर्ट नहीं कर पाएगा, रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके नहीं ला पाएगा, फिर वो एक्सपोर्ट कैसे करेगा। तो दोनों ही तरीके से यहाँ पर इंपैक्ट पड़ने वाला है, एक्सपोर्ट पे भी इंपैक्ट पड़ेगा और इंपोर्ट पे भी इंपैक्ट पड़ेगा, तो दोनों पे ही आपको प्रॉब्लम देखने को हम लोगों को मिलने वाली है। वैसे हमारी इकोनॉमी में काफी सारी प्रॉब्लम हम ऑलरेडी झेल चुके हैं, जी एस टी इंप्लीमेंट किया गया, डिमोनेटाइजेशन इंप्लीमेंट किया, अब इसकी वजह से हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट पर भी इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो ये सही स्टेप नहीं बताया जा रहा है यहाँ पर राइटर के द्वारा कि इस तरीके के स्टेप यहाँ पर नहीं उठाने चाहिए थे आरबीआई को। अब बात करते हैं आरबीआई के बारे में। आरबीआई के गवर्नर है उर्जित पटेल जी। बातें सुन सुन के, कमेंट सुन सुन के फ्रस्ट्रेट हो चुके थे काफी। फाइनली उन्होंने भी अपना जो साइलेंट था वो तोड़ दिया। उन्होंने क्या बोला कि यार एक साइड में तो आप लोग बोलते हैं ये कर लो, एक साइड में बोलते हैं वो कर लो, और दूसरी साइड में आप लोग हमको पावर भी नहीं देते हैं। मतलब कहने का क्या है, इनके पास में ओनली ये पावर है कि सामने वाले को ओनली क्या कर सकते हैं, ओनली एक आप लोग सजेशन बोल सकते हैं, मतलब कि आप लोगों को ये करना चाहिए वो करना चाहिए। अगर सामने वाला उसको इंप्लीमेंट नहीं कर रहा है तो हमारे पास में कोई पावर ही नहीं है कि उसको कुछ बोल सकें, क्योंकि वो उसके हाथ में, फिर उसके हाथ में बात चली जाती है कि उसको करना है नहीं करना है। तो किस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि आरबीआई ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है यहाँ पर फ्रॉड में, आरबीआई ने कुछ नहीं किया है। तो यहाँ पे हमारे हाथ में जब कुछ है ही नहीं तो हम क्या करेंगे, हमको ये बताइए आप लोग। जब कोई पावर देगा हमारे हाथ में तभी तो चीजें समझ में आएंगी। फ्रॉड हुआ है, मुझे भी उससे दर्द हो रहा है, मुझे भी पेन है, ये बोला उर्जित पटेल जी ने अगर banking में कोई फ्रॉड होता है तो सबसे ज्यादा गुस्सा किसको आता है? आरबीआई को ही आता है। और आप लोगों को देखने को मिलेगा कुछ दिनों पहले कुछ आर्टिकल तो ऐसे ऐसे भी आए हैं, कुछ न्यूज में ये भी खबर आई है कि आरबीआई का कोई मतलब नहीं है, आरबीआई जैसी जो इंस्टीट्यूशन है उसको खत्म कर देना चाहिए। तो यहां तक भी बातें निकल कर आई थी मार्केट में। तो ये बहुत बड़ी बात होती है अगर आरबीआई जैसे इंस्टीट्यूशन पे इस तरीके के कमेंट किए जाते हैं तो तो नॉर्मल सी बात है इंसान को गुस्सा आएगा यार, एक तो साइड में आप लोगों ने पावर नहीं दे रखी है, तो पावर दीजिए हमको, उसके बाद में देखिए कोई इस तरीके की हरकतें करता है तो फिर आप लोगों का हक बनता है कि हाँ इस तरीके की बातें नहीं होनी चाहिए। और बोल रहे हैं कि देखिए अगर कोई इस तरह की एक्टिविटी होती है जैसे फ्रॉड ये हुआ है, हम बात बात पे लोगों को गाइडलाइन देते हैं, जितने भी bank है सबको गाइडलाइन देते हैं, बात बात पे हम उनको बार बार पे सारी चीजें बताते रहे किस तरीके से आप लोगों को काम करना है। अब उसके बाद में अगर कोई इसको इंप्लीमेंट नहीं कर रहा है तो इसमें हमारी कहां से गलती हो गई। अब ये तो वही बात हो गई ना कि मान लीजिए अब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, सबको। अब कुछ तो स्टूडेंट्स ऐसे हैं पास हो जाएंगे, अच्छे से अपने लाइफ को एंजॉय कर पाएंगे, ठीक डायरेक्शन में चल पाएंगे, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं वो नहीं हो पाएंगे। अब तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब मेरे अंदर कोई कमी हो गई क्या? ये तो आप लोगों को है, क्योंकि मैं तो सबको एक ही तरीके से पढ़ा रहा हूँ। कुछ तो यहाँ पर पास हो जा रहे हैं, कुछ bank तो अच्छे चल रहे हैं और कुछ bank डूब जा रहे हैं। तो यही मतलब आप लोग इसको थोड़ा कनेक्ट कर पाएंगे इस तरीके से, ठीक है। तो अब यहाँ पर कितना एफर्ट देके आप लोग पढ़ रहे हैं, कितना लेक्चर को सुनने के बाद में आप लोग जाकर रिवीजन कर रहे हैं, अपने नोट्स बना रहे हैं और टेस्ट दे रहे हैं, तो उस तरीके की एक्टिविटी कितनी कर रहे हैं, जितना पार्टिसिपेशन यहाँ पे उससे ज्यादा पार्टिसिपेशन आप लोगों को अपने आप से करना है, तो उस लेवल पे कितना आप लोग कर रहे हैं तो वो असली रोल प्ले करेगा आपकी लाइफ को सक्सेस लाइफ बनाने में। ओके, तो आरबीआई क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, इसी तरीके से आरबीआई बोल रहा है कि मुझे पावर दो ताकि अगर कोई कल को कोई उल्टी सीधी हरकत करता है उसके bank के डायरेक्टर वगैरह को मैं हटा सकूं, तभी जाकर मैं रेगुलेट कर सकूं ढंग से, तभी जाकर मेरा कुछ उनके ऊपर कंट्रोल आएगा। तो आप लोगों को कुछ पावर देनी चाहिए मुझे, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे मैं आप लोगों को बोलूं, अगर मैं आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछता हूं आप आंसर नहीं देते तो मैं आप लोगों को पनिश कर सकूं कि आज आप लोगों को वीडियो नहीं मिलेगी, ठीक है। तो उस तरीके से कुछ होना चाहिए। <laughs> तो इसका मतलब क्या होगा, अभी फिर रेगुलर और ज्यादा हो जाएंगे। तो देखिए कुछ ना कुछ यहाँ पर दोनों ही चीजें होनी चाहिए मेरे हिसाब से। क्या होना चाहिए, एक तो अगर कोई अच्छा काम कर रहा है उसको एप्रिसिएशन मिलना चाहिए, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है एप्रिसिएशन, और अगर कोई गलत काम कर रहा है उसको पनिशमेंट भी करना है, उसको पनिश भी करना चाहिए। तो दोनों ही चीजें होनी चाहिए और माता पिता को भी ये चीजें हमेशा फोकस करके चलनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस अप्रिशिएट करते रहे बच्चों को, उससे बच्चे बिगड़ जाते हैं, और ऐसा नहीं है कि पनिश ही करते रहे, उससे उनकी कहानी खराब हो जाती है, वो हमेशा डिमोटिवेट रहते हैं। तो एक असली जो लाइफ जीने का तरीका होता है वो होता है बैलेंस बना के चलना चीजों में, ठीक है। तो बैलेंस बना के यहाँ पर चलना चाहिए ताकि यहाँ पर सारी चीजें एक प्रॉपर वे में होती रहे। तो इस तरीके से यहाँ पर बातें बोली जा रही हैं आरबीआई के गवर्नर के द्वारा। नेक्स्ट आप लोगों के लिए क्वेश्चन भी होगा, आप लोग क्वेश्चन को तरीके से लीजिएगा इसको कि एक्टिव यूथेनेसिया क्या नेक्स्ट स्टेप है हमारी कंट्री में पैसिव यूथेनेसिया के बाद में। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया जिसमें उसने पैसिव यूथेनेसिया को अलाउ कर दिया और लिविंग will को भी अलाउ कर दिया। क्या है इसका मतलब? पैसिव यूथेनेसिया का मतलब है कि अगर कोई पर्सन मशीनों के ऊपर मतलब सपोर्ट के ऊपर जिंदा है तो उसकी सपोर्ट आप लोग हटा सकते हैं, पर उसके लिए प्रॉपर डायरेक्टिव्स हैं कि किस तरीके से हटा सकते हैं, ऐसा नहीं कि किसी की हत्या करनी है, ठीक है। तो सपोर्ट को हटा सकते हैं और उसको नेचुरली मरने दिया जाए, इसको बोलते हैं पैसिव यूथेनेसिया। एक्टिव यूथेनेसिया बोल किसको बोलते हैं? आप लोग इंजेक्शन देकर अगर किसी इंसान की लाइफ ऐसी हो चुकी है कि उसकी जो जिंदगी है वो मौत से भी ज्यादा बदतर हो चुकी है। मतलब इंसान कह रहा है कि आप लोग मुझे मार दीजिए, मुझे जिंदा रहने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि मुझे जिंदा रहने में इतना ज्यादा पेन हो रहा है, दर्द हो रहे हैं बहुत, मतलब बिल्कुल परेशानी हो रही है बहुत ज्यादा है। तो उस टाइम पर इंसान को ये तो गोली देकर या फिर कोई इंजेक्शन देकर अगर उसके उसको मारा जाता है तो उसको बोलते हैं एक्टिव यूथेनेसिया, ठीक है, कि उसको निजात दिला दी जाए पेन से और वो काफी ज्यादा पेन झेलने के अब काबिल भी नहीं रहा है, तो इस तरीके से बोलते हैं उसको एक्टिव यूथेनेसिया। पैसिव यूथेनेसिया हमारी कंट्री में अलाउ कर दी गई है, लिविंग will भी अलाउ कर दी गई है। आज की डेट में हम लोग सही हालत में हैं। अगर हम लोग कुछ ऐसा लिख के जाते हैं, जिस तरीके से अपनी बारे में कुछ लिख के जाते हैं कि यार कल को अगर कोई उल्टी सीधी कंडीशन बनती है तो हमको इस तरीके से आप लोगों को डेथ देनी है, ठीक है। कल को अगर नॉन कल को हम ऐसी स्टेज में पहुंच जा रहे हैं कि वहां से रिकवर ही नहीं कर पा रहे हैं और कंटिन्यूसली उस वेजिटेटिव स्टेट में हम लोग पड़े हुए हैं, तो हम लोगों को इस तरीके से डेथ आप लोगों को देनी है, ठीक है। तो हम लोग अगर लिख के चले जाते हैं तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा जिस तरीके से right to life with dignity है आर्टिकल ट्वेंटी फर्स्ट के तहत, तो right to death with dignity की बात की गई है, तो इसको भी कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट बना दिया गया है, लेकिन पैसिव यूथेनेसिया को, एक्टिव को नहीं बनाया गया है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। अब एक्टिव यूथेनेसिया के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर कि क्या ये नेक्स्ट स्टेप हो सकता है, पैसिव के बाद में क्या एक्टिव को भी अलाउ किया जा सकता है, तो उसके ऊपर ये आर्टिकल है कंप्लीट यहाँ पर। ओके, तो जो फर्स्ट राइटर है यहाँ पर बोल रहे हैं कि हाँ इसको अलाउ कर देना चाहिए। तो पहले तो आप लोगों को दो केस याद रखने हैं, common cause versus Union of India और दूसरा अरुणा शानबाग वाला केस, ठीक है। उन ये दोनों केस आप लोगों को याद रखने हैं जब जब बात आती है यूथेनेसिया की। इसी के बेस पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये बातें आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो फर्स्ट राइटर यहाँ पर बोल रहे हैं कि देखिए जब आप लोग passive euthanasia with certain guideline के साथ में अलाउ कर रहे हैं, मतलब राइट टू राइट टू जब राइट टू लाइफ यहाँ पर with dignity article twenty first के तहत अलाउ किया जा रहा है, तो right to die right to death with dignity भी तो यहाँ पर होनी चाहिए, right to die with dignity भी तो उसी के तहत आता है ना, फिर तो फंडामेंटल राइट हो गया। फिर एक्टिव और पैसिव का क्या रोल आ गया यहाँ पर, ठीक है। और जब सर्टेन गाइडलाइन आप इसके लिए अलाउ कर सकते हैं तो सर्टेन गाइडलाइन के साथ में आप दूसरे वाली को भी अलाउ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात बोली जा रही है, तो इसका मतलब आप लोगों को दूसरे वाली को भी अलाउ कर देना चाहिए सर्टेन गाइडलाइन के साथ में, ताकि उसका कोई नेगेटिव यूज ना कर सके। पर लेकिन अगर एक्टिव अलाउ कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पार्शियलिटी यहाँ पर हो जाएगी अगर पैसिव अलाउ कर रहे हैं और एक्टिव नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जब फंडामेंटल राइट आप इसको बोल ही रहे हैं कि right to die with dignity, जब आप लोग फंडामेंटल राइट बनाए रहे हैं तो आधा फंडामेंटल राइट क्यों, फिर पूरा फंडामेंटल राइट क्यों नहीं। ओके, तो इसके बारे में फर्स्ट वाली जो बोल रही है ये बोल रहे हैं कि हमको इसको अलाउ करना चाहिए। सेकंड राइटर यहाँ पर इसको अपोज करती हुई नजर आ रही है, ये क्या बोल रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आखिर ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए? देखिए नॉर्मली आप लोगों को देखने को मिलेगा, सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर ये निकल के आती है हमारी कंट्री कितनी बड़ी है। आप लोग कोई लॉ तो बना देते हैं, पॉलिथीन यहाँ पर बैन करने का लॉ बनाया गया है, आज तक उसको ढंग से इंप्लीमेंट नहीं किया गया है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये रिजल्ट कर सकता है एक्टिव यूथेनेसिया अगर अलाउ करते हैं तो वो कहीं ना कहीं किलिंग का रोल प्ले कर सकता है, मतलब लोगों को मारने के लिए भी उसका यूज किया जा सकता है। ये कई सारी बातें यहाँ पर निकलकर सामने आ सकती है। नॉर्मली आप लोग देख सकते हैं जो पैसिव यूथेनेसिया अलाउ किया गया है वो तब अलाउ किया गया है वहां पर जो पर्सन है वो ऐसी वेजिटेटिव स्टेट में पहुंच चुके हैं जहां से कभी रिकवर नहीं कर पाएगा और वो डिसीजन लेने के बिल्कुल भी काबिल नहीं है, उसके लिए यहां पर अलाउ करने की बात की गई है।
पैसिव यूथेनेसिया, ठीक है। अगर कोई पर्सन यहाँ पर ऐसी हालत में है कि कई बार क्या होता है, नॉर्मली कई सारे इंसान क्या करते हैं, डिप्रेशन में पहुंच जाते हैं, कई सारे टेंशन की वजह से बोल जाते हैं कि मुझे सुसाइड करना है, कई बार बोल देते हैं कि मतलब आप लोग मुझे डेथ दे दीजिए, तो बहुत सारे रीजन बन जाते हैं, कोई डिप्रेशन में जाता है, कोई और सारे रीजन बन जाते हैं, तो उनकी वजह से भी कई बार इंसान इस तरह की बातें बोल देता है, तो उसका भी गलत यहाँ पर गलत मिसयूज हो सकता है अगर इस तरह का कोई एक्टिविटी, अगर इस तरह का कोई लॉ हम लोग यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हैं तो। तो यहाँ पर एक्टिव जो यूथेनेसिया है उसको कभी भी अलाउ नहीं करना चाहिए, वरना हमारी सोसाइटी इस तरीके की है कि आप लोगों को देखने को मिलेगा कुछ दिनों पहले तक अगर कोई अटेम्प्ट अगर सुसाइड करता था पहले तो उसको क्या माना जाता था, उसको क्राइम माना जाता था, पर लेकिन फिर केस गया सुप्रीम कोर्ट में और सेकंड टाइम देखने को मिला कि अगर कोई अटेम्प्ट कर रहा है उसको रिहेबिलिटेशन सेंटर में भेजो, क्योंकि ऑलरेडी उसकी मेंटल हालत सही नहीं है, उसके बाद में जेल में भेजने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो वो भी एक अच्छा डिसीजन था। तो उस टाइम पर आदमी खुद भी आप लोग देख सकते हैं एक्टिवली अगर इस तरीके की हरकतें कर रहा है तो इस तरीके से आदमी कई बार डिप्रेशन में होकर भी इस तरीके के चांसेस आ जाते हैं उसके सामने कि वो बोलता है कि मुझे मार दो, ठीक है। तो एक्टिव यूथेनेसिया अलाउ करने का मतलब ये है कि आप लोग और कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। तो एक्टिव यूथेनेसिया कभी अलाउ नहीं करनी चाहिए। पैसिव यूथेनेसिया यहाँ पर सही है, क्योंकि एक बहुत आप लोग देखने को मिलेगा एक बहुत छोटी सी लाइन यहाँ पर रह जाएगी फिर कि एक तो सही चीज है और एक गलत चीज है, और उस लाइन को डिफाई कर डिफाइन कर पाना फिर एक एक मतलब सही बात नहीं रह पाएगी, ठीक है, कि कहां पर सही है कहां पर गलत है। तो वो आप लोगों को डिसाइड करना है कि आप लोगों को वैसे ही ऑलरेडी इतना आप लोग देख सकते हैं, ये जो आप लोग पैसिव यूथेनेसिया के ऊपर इतने सारे बवाल चल रहे हैं, एक्टिव अगर अलाउ कर देते हैं तो फिर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होने वाली है। तो ये आप लोगों को सोच समझ कर स्टेप लेना चाहिए, ऐसे ही बातों बातों में स्टेप नहीं लेना चाहिए। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर, नेक्स्ट राइटर यहाँ पर बोल रहे हैं कि देखिए बोलना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, आसान नहीं है कि अलाउ करना चाहिए या नहीं अलाउ करना चाहिए। पर सबसे पहले इन्होंने ये बोली है कि कुछ भी आप लोग करें, आप लोगों को सबसे पहले तो जो पैसिव यूथेनेसिया अलाउ कर दी गई है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन यहां पर निकल कर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन अपनी जगह है, पर आप लोगों को यहां पर लॉ बनाना चाहिए, क्योंकि देखिए लेजिस्लेटर का काम होता है कि लॉ बनाए और लॉ की फॉर्म में उसको इंप्लीमेंट करे, तभी जाके यहां पर चीजें सही हो पाएंगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ओनली गाइडलाइन दे सकते हैं यहाँ पर। पहले आप लोगों का काम है कि आप लोग लॉ बनाइए पैसिव यूथेनेसिया को गवर्न करने का, एक्टिव तो यहाँ पर बात की बात अभी देखी जाएगी। और बड़े ही शानदार तरीके से इन्होंने एक बात बोली है जो कि काफी अच्छी लगी मुझे भी। इन्होंने क्या बोला है कि आप लोग पहले यहाँ क्या करना चाहिए, पैसिव यूथेनेसिया अब तक यहाँ पर कोर्ट के द्वारा गाइडलाइन दी गई है, डायरेक्टिव्स दिए गए हैं कि किस तरीके से आप लोगों को इसको इंप्लीमेंट करना है। पहले आप लोग यहाँ पर डॉक्टर लेके आएंगे पिक्चर में, डॉक्टर यहाँ पर सर्टिफाई करेगा, फिर मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, फिर वहां से सर्टिफाई किया जाएगा, उसके बाद में उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। लिविंग will का भी हम लोगों ने पढ़ा था किस तरीके से लिविंग will भी प्रॉपर वे में एक प्रोसीजर के तहत इंप्लीमेंट की जाएगी। तो वो बातें अपनी जगह सही है। तो ये क्या बोल रही है कि आप लोग पहले अभी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स के हिसाब से पैसिव यूथेनेसिया को अलाउ किया है, अभी यहाँ पर हम लोग ला नहीं लेकर आ पाए हैं, लेजिस्लेशन प्रोसेस नहीं आया अब तक, मतलब एक एक्ट नहीं बना पाए हैं आप लोग। पहले आप लोग एक्ट बनाइए, एक्ट बनाने के बाद में पैसिव यूथेनेसिया को इंप्लीमेंट कीजिए, और पैसिव यूथेनेसिया को इंप्लीमेंट करने के बाद में आप लोग जो एक्सपीरियंस फील करते हैं, मतलब पैसिव यूथेनेसिया सही चल रही है, सही तरह से इंप्लीमेंट की जा रही है, किस तरीके आप लोग एक्सपीरियंस फील कर रहे हैं, हमारी सोसाइटी के बारे में भी जानने को मिलेगा। क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर वही बात देखने को मिलेगी कि किताब तो आप लोगों ने बहुत सारी पढ़ ली है तैरने के बारे में, स्विमिंग के बारे में, पर लेकिन जब तक आप लोग पानी में नहीं कूदेंगे तब तक आप लोगों को तैरना नहीं आएगा। तो जब तक आप लोग पैसिव यूथेनेसिया को ढंग से इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हैं और पैसिव यूथेनेसिया को देख के इंप्लीमेंट करने के बाद में उससे क्या एक्सपीरियंस आप लोगों के निकल कर आते हैं, उसके एक्सपीरियंस के बेस पर आप लोगों को आगे सोचना चाहिए कि एक्टिव यूथेनेसिया को हमारी कंट्री में अलाउ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो पहले आप लोग जहां पर हैं उसका एक्सपीरियंस लीजिए और उसके बेस पर सोचिए कि हमारी सोसाइटी कैसी है, किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जा रहा है, आप लॉ क्या बना रहे हैं और क्या उसका इंपैक्ट पड़ रहा है, उसके बेस पर आप लोग एक्टिव यूथेनेसिया के लिए आगे बढ़ सकते हैं। अभी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है बोलना कि इसको अलाउ करना चाहिए या अलाउ नहीं करना चाहिए। तो ये बिल्कुल सही बात बोल के गई, अगर देखा जाए तो एक्सपीरियंस के बेस पे चलो, ना कि हवा में तुक्के मारने हैं, ठीक है। तो काफी अच्छा है, काफी अच्छा व्यू मुझे इनका लगा जो कि इन्होंने मिड पाथ दिया, जो कि बुद्धा वाला पाथ आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर। ओके, अब बारी है आप लोगों की, आप लोग बताइए आप कौन से पाथ पे चलना पसंद करेंगे, ठीक है। आप लोग अपना व्यू बताइए कि अलाउ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या आप लोग भी इसी पाथ पर चलना पसंद कर रहे हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना व्यू भी दीजिएगा जरूर, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोगों के लिए यहाँ पर मैप प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ये आप लोग देखिए अंगोला, ठीक है। तो मैंने आप लोगों से मैप में पूछा था, तो इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा पता होना चाहिए। लोकेशन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर साउथ अटलांटिक ओशन में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर थोड़ा सा मैप को इसको जूम वाले मैप में मैं आप लोगों को दिखाऊं तो आप लोगों को देखने को मिलेगा ये यहाँ पर, ये देख सकते हैं यहाँ पर ये हो गया हमारा प्यारा इंडिया। यहाँ से आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर ये लोकेशन देखने को मिलेगी आप लोगों को। ओके, यहाँ से जाया जाएगा वैसे। ओके, इसके अलावा आप लोगों को थोड़ा सा इसकी कैपिटल वगैरह के बारे में पता होना चाहिए। कैपिटल वगैरह आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ पर, ये हो गई लुआंडा, ठीक है। और नेक्स्ट बात करें ये अंगोलियन क्वांज, ये यहाँ पर आप लोगों को इसकी करेंसी नजर आएगी। और अगर बात करें मैप पर, यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये हो गया कोंगो, यहाँ पर हो गया जाम्बिया, यहाँ पर हो गया बोस्टवाना और यहाँ पर हो गया नामीबिया। तो ये भी थोड़ा आप लोग याद रखिएगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं। आगे बात की जा रही है पाकिस्तान के और इंडिया के जो हाई कमिश्नर है उनके बारे में जिक्र किया जा रहा है। यहाँ पर जो हमारा हाई कमिश्नर है पाकिस्तान में और जो पाकिस्तान का है हमारी कमिश्नर हमारी कंट्री में, एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं कि उनके जो हाई कमिश्नर हैं उनकी सेफ्टी ढंग से नहीं की जा रही है और सही ट्रीटमेंट उनके द्वारा उनके साथ में नहीं किया जा रहा है। <coughs> सॉरी <coughs> एक मिनट, अब सही है। देखिए बात क्या की जा रही है, बात यह की जा रही है कि आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री में जो पाकिस्तान के जो अगर हाई कमिश्नर की बात करें पाँच सौ लोग वहां पर आज की डेट में रह रहे हैं, लगभग ओवर पाँच सौ लोग यहां पर इंक्लूडिंग ऑफिशियल्स आज की डेट में यहाँ पर इनके फैमिली मेंबर सब मिला के जो हाई कमिश्नर है दिल्ली में वहां पर रह रहे हैं, ठीक है। और अगर बात करें इंडियन हाई कमिश्नर की पाकिस्तान में, तो वहां पर ओनली ऑफिशियल रह रहे हैं, फैमिली भी साथ में नहीं है, क्योंकि कौन भेजना पसंद करेगा वहां पर फैमिली, पता चला कोई और प्रॉब्लम हो रही है वहां पर, तो इसलिए हमारी वहां पर फैमिली भी नहीं है जो हमारे हाई कमिश्नर है, और उनकी वहां आधी आधा पाकिस्तान यहाँ इनकी मतलब हाई कमिश्नर में रहता है, ठीक है।
और जो यहाँ पर ओनली फैमिली भी नहीं है, जो डिप्लोमेट्स हैं उनकी भी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं। हमारे जो ऑफिशियल हैं वो ये कह रहे हैं हम बहुत बात बोल चुके हैं कि सिक्योरिटी प्रोवाइड करा दीजिए, पर लेकिन हमारे ऑफिशियल्स की यहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करा पा रही हैं। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर बोल रहा है कि हमारे साथ में सही ट्रीटमेंट नहीं किया जा रहा है इंडिया में, ठीक है। तो इसलिए कई सारे यहाँ पर कई सारे इशू निकल कर आ रहे हैं दोनों के बीच में। तो देखिए आगे क्या इसका रिजल्ट निकल कर आता है वो तो देखने को मिलेगा। अभी दोनों के बीच में बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है जिस तरीके से सीज फायर एग्रीमेंट होता है उसके ऊपर बात चलती है कि तुमने हमारे तुमने पहले स्टार्ट किया है, हमने पहले स्टार्ट किया है, उसी तरीके से यहाँ पर भी दोनों का रवैया निकल कर आ रहा है। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर तेलुगु देशम पार्टी की, तो वो कह रहे हैं कि हम बीजेपी से बाहर निकलने वाले हैं क्योंकि बीजेपी हमको किसी भी तरीके से सपोर्ट करती हुई नजर नहीं आ रही है। स्पेशल कैटेगरी के स्टेटस के ऊपर भी आप लोग देखते हैं काफी मुद्दा गुमराह गरमाया हुआ है, चाहते हैं स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस मिले, पर लेकिन उस पर भी कोई यहाँ पर कोई यहाँ पर सोचने के लिए तैयार नहीं है, तो इसलिए इस बात निकल कर आ रही है। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर, यह है कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर, ये सेटअप की गई थी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला बीसीसीआई में कई सारी यहाँ पर उल्टी सीधी हरकतें पाई गई थी, मेल प्रैक्टिस पाई गई थी। उसके बेस पर देखने को मिला कि यहाँ पर एक कमेटी बनानी है जो कि एडमिनिस्ट्रेटर करे, और ये कौन था, इसके जो चीफ कौन थे यहाँ पर, ये थे विनोद राय जी, फॉर्मर कैग, आप लोग इनको देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये यहाँ पर इसको हेड कर रहे थे, तो उन्हीं के बारे में बोला गया था कि यहाँ पर किस तरीके से इसको टैकल करके चलना है, तो आप लोगों के सामने है यहाँ पर। तो इन्होंने बोला है कि देखिए जो भी यहाँ पर आज के डेट में ऑफिशियल है उनकी पावर को और कर्टेल करना है, क्यों? क्योंकि वे जिस तरीके से यहाँ पर एक गाइडलाइन दी गई थी उसके हिसाब से काम नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो और ज्यादा यहाँ पर टाइट करने के लिए बात की गई है। अच्छा, आप लोगों को यह बताना है कि कौन सी कमेटी थी जिसके द्वारा रिकमेंडेशन दी गई थी, गाइडलाइन दी गई थी, वो वो जज थे, आप लोगों को पहले कई बार बता चुका हूं उनके बारे में, उस कमेटी का नाम बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। ओके, याद तो हो गया आप लोगों को, वैसे थोड़ा टाइम हो गया है, नहीं याद होगा तो कल आप लोगों को रिवाइज करा दूंगा। अब आगे बढ़ते हैं, काफी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है और क्वेश्चन भी बन सकता है यहाँ पर। हरियाणा असेंबली ने भी डेथ पेनल्टी के लिए बोल दिया है, जो कि बच्चों के लिए अगर कोई रेप करता है बच्चों का तो ठीक है। यहाँ पर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा criminal law Haryana amendment bill दो हज़ार अठारह। पहले कौन कर चुके हैं, मध्य प्रदेश ऑलरेडी कर चुका है, राजस्थान सेकंड कर चुका है, इसके बाद में तीसरे नंबर का स्टेट बन गया है हरियाणा। हरियाणा भी अब इनकी कैटेगरी में आगे खड़ा हो गया। हमारी कंट्री में तीन स्टेट ऐसे हो गए हैं जब पर बच्चों के साथ में कोई गलत हरकत होती है तो रेप का यहाँ पर अगर किया जाता है तो उनके लिए यहाँ पर डेथ पेनल्टी को अलाउ कर दिया गया है, तो इसको भी आप लोग थोड़ा याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात की जा रही है यहाँ पर, बात की जा रही है एक सौ पाँच एडिशन, एक सौ पांचवां एडिशन है यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस का। ये फ्राइडे यानी कि आज यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी इसका उद्घाटन करने वाले हैं, होने वाला है मणिपुर में। पहले कहां पर होने वाला था, ओस्मानिया यूनिवर्सिटी में हैदराबाद में होने वाला था, पर लेकिन बाद में सिक्योरिटी रीजन की वजह से इसको यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया गया मणिपुर में। जनवरी में होने वाला था, अब ये हो रहा है यहाँ पर मार्च में। तो आप लोगों को ये बताना है इसकी थीम क्या है। उस टाइम पर जिस टाइम पर यहाँ पर कैंसिल किया गया था उस्मानिया यूनिवर्सिटी में, उस टाइम पर मैंने आप लोगों को कई बार यहाँ पर फोकस दे देकर इस पे बताया था कि इसकी थीम है, इसको याद रखिएगा। तो उसको थीम को जरूर याद रखिएगा, क्योंकि अगर कोई कंट्रोवर्सी का इशू बन जाता है तो उस पर क्वेश्चन नॉर्मली पूछ लिया जाता है।
नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर बात की जा रही है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पर डिक्लाइन कर दिया गया तीन परसेंट जी डी पी एलोकेशन करने के लिए बोला था डिफेंस मिनिस्ट्री को, ठीक है। तो स्टैंडिंग कमेटी ने ये बात बोली थी, पर लेकिन इसको डिक्लाइन कर दिया गया कि ये सही बात नहीं है। नेक्स्ट है यहाँ पर आप लोग देखते हैं, कल भी हम लोगों ने डिस्कस किया था यू एस और रशिया और यू के के रिलेशन के बारे में। तो यहाँ पर अब यू के के साथ में चार कंट्री आकर खड़ी हो गई है, यू एस ए, फ्रांस और जर्मनी। बोल रहे हैं कि रशिया सही नहीं कर रहा है, रशिया को ये सारी हरकतें सुधारनी चाहिए। यू एस ने भी यहाँ पर देखने को मिलेगा नए नए सैंक्शन लगा दिए हैं रशिया के ऊपर। और आप लोगों को नए सैंक्शन जब भी लगाने की बात आती है तो दो ऐसी कंट्री हैं जिन पर इसका कोई ज्यादा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर भी नहीं आता। एक तो आप लोग नॉर्थ कोरिया देख सकते हैं, दूसरा रशिया, क्योंकि यू एस ए दुनिया भर के सैंक्शन इन पर ऑलरेडी लगा चुका है। ओके, तो नाइन इंडिविजुअल और फाइव ग्रुप्स जो कंपनी है उनके ऊपर यहाँ पर देखने को मिलेगा ये सैंक्शन लगाए गए हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है ईरान और सऊदी अरेबिया के बारे में। ईरान को बोल रहा है सऊदी अरेबिया, अगर ईरान किसी भी तरीके से न्यूक्लियर बम या न्यूक्लियर हथियार बनाकर यहाँ पर सक्सेसफुल हो, सक्सेसफुल हो पाता है तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे, हम भी न्यूक्लियर वेपन बनाएंगे, ठीक है। ये बात बोली गई यहाँ पर सऊदी अरेबिया के जो प्रिंस है सलमान, उनके द्वारा। उन्होंने बोला है यहाँ पर जो अतोयुल्ला अतोयुल्ला ये अली अली खैमी है यहाँ पर जो इनके लीडर हैं, उनको बोला है अडोल्फ हिटलर के साथ में उनका कंपेयर किया है कि अगर ये इस तरीके से यहाँ पर हथियार बना पाते हैं तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे, हम भी इस रेस में आगे आकर खड़े होंगे। तो ऐसा कुछ होता है तो बहुत गलत बात होगी। चलिए जो भी था आज के आज के डिस्कशन में इतना ही। देखिए अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कीजिए। डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आप लोग फॉलो कर सकते हैं और चीजों को यहाँ पर शेयर भी कर दिया कीजिए ताकि सबको फायदा हो जाए। अपने आसपास में सफाई रखिए, पेड़ पौधों को और पानी को सेव कीजिए और प्लास्टिक या पॉलिथीन बैग वगैरह कम से कम यूज कीजिए या फिर बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। आज के लेक्चर में इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद।